हेलो दोस्तो, कलर स्वित कोमल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आपने अपने किचन में गर्म मसाले के रूप में इस मसाले का प्रियोग जरूर किया होगा इस्टार के आकार का होनी के कारण इसे इस्टार एनिस के नाम से जाना जाता है चक्रफूल के नाम से विख्यात इस मसाले को भोजन में सुगन पढ़ाने के लिए प्रियोग किया जाता है अपनी तेज खुश्बू के कारण इस मसाले का इस्तमाल हम कई तरह के वियंजनों में करते आ रहे हैं लेकिन क्या आप जानते हैं भोजन में स्वाद और सुगन पढ़ाने वाला ये मसाला आपकी कई तरह की सारीरिक और मानसिक बिमारियों को दूर करने के लिए अच्यूक और सिदिका काम कर सकता है कई एंटि आक्सेडन्ट गुनों से भरपूर ये चक्रफूल एक स्टार हर्ब है एंटि फंगल एंटि बैक्टिरियल प्रॉपर्टी से युक्त ये स्टार एनिस अगर उचित मात्रा में प्रियोग किया जाए तो हमारे कई रोगों का नास कर सकता है और हाँ एक बात तुम्हें बता नहीं भूल गई आपकी कई तरह की ब्यूटी प्रॉबलम को जैसे की आपके स्किन की प्रॉबलम को और आपके बालों से रिलेटिट प्रॉबलम को ये इस्टार एनिस दूर कर सकता है सबसे पहले तो ये इस्टार एनिस आपकी बढ़ती उम्रे को आपके चेहरे पे आनी से रोकता है आपके चेहरे से जुर्यों को रिंकल्स को को सो दूर रखता है और साथ ही आपके चेहरे से पिंपल्स को जाईयों को भी दूर रखता है और आपके चेहरे पे एक अद्बुत ग्लो लाता है, आपके चेहरे को एक यंगर लुक देता है आपके बालों की समस्या चाहिए वो बाल ज़रनी की समस्या हो, बाल सफेद होनी की समस्या हो, यह श्टार एनस उन्हें काफी हद तक दूर कर सकता है हमारे इसकिन की प्रॉब्लम और हमारे बालों की प्रॉब्लम को सॉल्ब करने में ये चक्रफूल कैसे हेल्प कर सकता है इसी वीडियो में आगे देखते हैं सौंदरे समस्याओं के साथ सथ कई तरह के सारेरिक और कई तरह के मानसिक बिमारियों को दूर करने में चक्रफूल का एहम भूमिका होती है अपनी खुश्पू और सुगंद के कारण चक्रफूल का इस्तेमाल अरोमा थेरेपी में किया जाता है इसके तेल की मसाज करने से चिंता और डिप्रेशन दूर होती है इस्टार एनिस में दर्द दूर करने के गुन होते हैं इससे हमें अच्छी नींद आती है अगर हम सोनी से पहले एक ग्लास दूद में उचित मात्रा में इसे मिला के पिए तो बहुत अच्छी नीन दाती है अंटी बैक्टेरिल अंटी फंगल प्रॉपर्टी से युक्त होने के कारण किसी भी तुच्छा की बिमारी जैसे दाद, खाज, खुजली, ऐलर्जी की सिकायत होने यहां तक की एकजिमा की सिकायत होने पे भी चक्रफूल का एहम रोल होता है इसे खतम करने में अगर आपको सर्दी खासी जुकाम या अस्थमा की भी सिकायत हो चाहे वो किसी भी कारण से हो तो यह चक्रफूल इन बिमारीों को दूर करने में भी काफी फाइदे मन्द है अगर हम चक्रफूल हल्दी की गाट और सोट को बराबर बराबर मातरा में ले करके इसका पाउडर बना करके इसे उचित मातरा में काड़ा बना करके पिए तो सर्दी जुकाम यहां तक की अस्थमा की बिमारी में भी बहुत फाइदा पहुचाता है अगर आपका पेट साफ ने रहता है आपको कबज की प्रॉब्लम रहती है चक्रफूल और आजवाइन को बराबर बराबर मातरा में ले करके इसका पाउडर बना ले और इसे उचित मातरा में एक गलास पानी के साथ सेवन करने से आपकी कबज की प्रॉब्लम दूर हो सकती दातों की सारी समस्याओं को दूर करने में ये चक्रफूल एक अचुक औसधी का काम करती है अगर आपके दात में कीड़े लगे हैं, मसूरों से मवाद आते हैं, मसूरों से खून आते हैं, आपके दातों में बहुत दर्द रहता है, मुह से बद्बू आती है तो चक्रफूल लॉंग और सेना नमक को मिला करके पाउडर बना ले अब ये पाउडर एक ऐसा मंजन तयार हो गया जो आपके दातों की सारी समस्याओं को दूर कर देगा आपको पिंपल्स किसी कायत है या आपको बहुत अधिक फोड़े फुंसी की समस्या है तो चक्रफूल के पाउडर को देशी घी में पेश्ट बना करके फोड़े फुंसी या पिंपल्स वाली जगह पे लगाने से आपको इन समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है अस्तनपान कराने वाली वैसी महिलाएं जिनको प्रयाप्ट मात्रा में दूद नहीं हो पाता है और उनके बच्चे को प्रयाप्ट मात्रा में दूद नहीं मिल पाता है वैसी महिलाओं के लिए ये चक्रफूल वर्दान की तरह साबित हो सकता है इसी तरह से अगर आपको जोडों में दर्द, सूजन या गठिया की भी समस्या है तो चक्रफूल और हल्दी की गाट को बराबर मात्रा में पीस के पाउडर बना करके इसे सुबह और शाम गर्म दूद के साथ उचत मात्रा में लेने से आपकी इन समस्याओं से आपको छुटकारा मिल सकता है शुगर की बिमारी में भी चक्रफूल बहुत फायदे मंद होता है यह आपके शरीर में शरीर के मताबिक इनसुलीन तयार करने में आपकी मदद करता है और आपका शुगर हमेशा कंट्रोल में रहता है आप इस्टार एनस चक्रफूल की खूबियों से तो वाकिफ हो ही गए लेकिन जहां चक्रफूल के इतने फायदे हैं वहाँ इसके कुछ नुकसान भी है इसे अगर उचित मात्रा में ना लिया जाए तो यह हमें नुकसान भी कर सकता है क्योंकि चक्रफूल की तासीर गर्म होती है इसलिए पित्प्रक्रिति के व्यक्ति इसका इस्तमाल ना करें तो अच्छा होगा जिनके मुह से नाक से और गुदा से खून का आने की समस्या होती है वो इसका इस्तमाल ना करें गर्वती महिलाएं भी इसका इस्तमाल ना करें और वैसे महिलाएं जिसे जरूरत से ज़्यादा मासिक धर्म की समस्या होती है वो भी इसका इस्तमाल ना करें चक्रफूल को अगर उच्छत मात्रा में प्रयोग ना किया जाये तो ये फायदे की जगन नुकसान भी पहुचा सकता है तो अगर आप किसी समस्या की समाधान के लिए चकरफूल का इस्तमाल कर रहे हैं तो इसका इस्तमाल करने के पहले अपने डॉक्टर से सलामसवरा जरूर कर ले उमीद करते हैं दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकरी आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में थैंक यू बाई